बिस्मिल्य रहमान रहीम, अस्सलाम अलेकूम, वल्कम टू लिंक इन सलूशन, आज की इस स्पेसिफिक वीडियो में आपको एक डालर से e-commerce बिजनिस के बार में बताने वाला हूँ किस तरह आप एक डालर से अपना e-commerce बिजनिस स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत सारे लोग मु के साथ आप काम कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह Shopify पे आप अपना store बना सकते हो, अपना account बना सकते हो, और without any investment आप अपना e-commerce बिजनिस कर सकते हो, dropshipping बिजनिस कर सकते हो, अपना store बना के अपने products बेच सकते हो, पूरा तरीका बत बताने वाला हूँ, अगर आप एक डालर में भी start नहीं कर सकते हैं, या एक डालर में भी start नहीं करेंगे, तो इसका मतलब है कि आप काम करना ही नहीं चाहते हैं, अगर आप interested है, आप काम करना चाहते हैं, तो यी वीडियो end तक देखें, बिल्कुल step by step में आपको बताने व तो आपको मैं ले चलता हूँ, अपने computer पे, ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले मैंने आपको link दी है, description में वो आप paste करेंगे, यहाँ पे ताकि आप Shopify के main जो page है, उसी पे आ जाएंगे, जहाँ पे आपको one dollar वाला plan मिल रहा है, ठीक है, पहले Shopify ने इसको खतम किया था, और one month क यादा one dollar पे, अभी Shopify ने इसको three months किया है, यानि कि three months सिरफ और सिरफ आप एक dollar देंगे, चाहे आप जितना भी business करें, जितना भी use करें, इसको सिरफ और सिरफ आप एक dollar, जो है न, three months के लिए आप पे करेंगे Shopify को, तो आपके पास 90 days है, तो 90 days के में आपके पास इतना time है, इतना time है, अगर आप देल से काम करेंगे, तो बहुत सारे पैसे आप कमा सकते है, 90 days बहुत बड़ा time है, अच्छा जी, यहाँ पे जैसे ही आप आते है, स्क्रीन पे, तो यहाँ पे आपने सबसे पहले क्या करना है, जो link पे ने आपको दी है, आपने सबसे पहले वो बाउजर में आप करके आपने यहाँ पे आना है, जैसे ही आप करते हो तो आप यह शाप्रिफाय का main dashboard जो है, यहाँ पे आप आ जाएंगे, यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने अपने email को जो है, यहाँ पे वो देना है, ठीक है, यहाँ पे मैं अपने email दे in करने के लिए यहाँ पर मेरा email आगे ठीक है अब यहाँ पर आपके email पर एक OTP message आजाएगा वो OTP यहाँ से आप ले लेंगे और यहाँ पर आप enter कर देंगे ठीक है OTP देने के बाद यहाँ पर आजाएंगे आप अपने email को confirm कर देंगे review में और यहाँ पर आप next step पर आजाएंगे जो Shopify का plan है वो आपको मिल जाएगा ठीक है अब सबसे पहले यहाँ पर हमने तोड़ा basic setup करना है यहाँ पर let's get started where would you like to sell ठीक है अब यहाँ पर आप से पूछ रहे के आप कहां पर और क्या sale करना चारो एन online store in person social media और बहुत सारे option है तो हम जो है ना create a fully customized website हमने इस पर click करना है ठीक है तो मैं जो है ना इस पर click कर रहा हूं और यहाँ पर मैं आ गया which of the best describe you I am just starting I am already selling online in a person ठीक है तो आप beginner है तो यहाँ पर I am just starting पर click करें और यहाँ पर next step पर आप आ जाएंगे ठीक है यहाँ पर आपका plan आ जाएगा which plan do you want to try यहाँ पर है आपका $1 वाला जो के 3 months के लिए है basic second जो है वो और Shopify का है पिर तीसरा जो है वो advance है तो यहाँ पर हम basic वाले try करते हैं यहाँ पर क्लिक करें तो आपका जो basic plan है वो activate हो जाएगा अब यहाँ पर आपने डरना नहीं है आप से कार्ट के information मांग रहे credit card debit card के तो आपने क्या करना है आपने I will do this लेटर पर क्लिक करना है हम अभी नहीं दे रहे हम अभी purchase नहीं कर रहे है यहाँ फ्री में मिल रहे ठीक है अब यहाँ पर मैं Shopify के main जो के dashboard है उसी पर मैं यहाँ पर आ गया हूँ ठीक है अब यहाँ पर आपने जो है कुछ setups करने store के अगर आप store करा हूँ test store ठीक है तो यहाँ पर मैंने लिग दिया store का phone number अगर आप देना चाहे तो यहाँ पर अपने store के लिए phone number भी आप दे सकते हैं और यहाँ पर नीचे आपका email आ जाएगा और आप आप जो है selling कर सकते हैं या इसके इलावा drop shipping के लिए भी बहुत ज्यादा best है अगर आप drop shipping करना चाहते हैं तो drop shipping के लिए जबरदस्त है बेस्ट है आप CJ drop shipping को connect कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको free with zero investment आपको products मिल जाते हैं इसको आप sale out करते हैं ठीक है तरीका मैं आपको बत CJ drop shipping को install करना है और CJ drop shipping पे account भी बनाना है सबसे पहले CJ drop shipping पे account बनाने के लिए मैंने link description में दी है आप वो link copy करेंगे अपने description में से और यहाँ पे आके इसी browser में आप paste करेंगे ताकि directly आपको यह dashboard मिल जाए registration का ठीक है sign up में लोग को मसले आ रहे हैं तो यह direct link मैं आपको दे रहूं ताकि आपका directly sign up हो जाए यहाँ पे ठीक है जैसे ही आप इसी page पे आते हो CJ drop shipping पे यहाँ पे आपने google पे क्लिक करना है या जिस भी facebook, whatsapp, shopify, apple id के साथ जिससे भी आप login करना चाहे, account बनाना चाहे कर सकते हैं यहाँ पे आप manually भी put कर सकते हैं मैं google पे क्लिक कर रहा यहाँ पे मेरी google id आ जाएगी मैं इस पे क्लिक कर दूगा confirm करके और यहाँ पे अभी थोड़ा सा time हम वेट करें ताकि यह redirect हो जाए अब देखो यहाँ पे आपका CJ का भी account बन गया, यह भी 2 clicks में ही बन गया, Shopify का account भी 2-3 clicks में बन गया, यह भी 2 clicks में बन गया, कितना time इस प पता होगा के CJ क्या है, तो CJ एक drop shipping website है, drop shipping company है, आप इसके product अपने store पे डालेंगे, free of cost, इसको sale करेंगे, जब आपको order आएगा, आप CJ कस्टमर को order बेजेगा, और आपको अपना commission जो है उसमें बचेगा, ठीक है, इसमें मैंने full course वीडियो भी बनाई है, link में description में दे दू और अभी दुबारा से 3 months का आया है, तो इसलिए मैंने इस पे वीडियो बनाना बहतर समझा, ताकि आपको पता चले किस तरह भी हमने काम करना है, और जो newbies है उनको पता चले, अब full course का link में description में दे दूँगा, वो must देखेंगे, जब तक आप आप वो नहीं जो है ना वो क्लिक करता हूँ यहां पे, और यहां पे मुझे apps मिल जाएगे, अब मैंने CJ dropshipping यहां पे सर्च करना है, CJ dropshipping, यहां पे मैंने CJ dropshipping क्लिक कर दिया, यहां पे click करने के बाद यहां पे आगया आपका CJ dropshipping, आप install पे लिग करें, और यहां पे हम CJ का जो plugin है, जो extension है, वो add करे तो हमारा जो CJ का account है और जो Shopify का account है दोनों link हो जाएंगे अब जब दोनों link हो जाएंगे तो हम CJ से easily product जो है वो अपने store पे list कर सकते हैं और post कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर मैं दुबारा install पे click कर रहा हूँ और install करने के बाद यह मेरे जो Shopify का store है इसी में इंस्टाल हो जाएग ठीक है यहाँ पर अच्छा जी यहाँ पर हमारा account जो है वो link हो चुका है यहाँ पर आपको आ रहे authorization success CJ will help you make drop shipping business much easier ठीक है अब यहाँ पर आ गया है यहाँ पर आपने क्या करना है यहाँ पर अगर मैंने चेक करना हो कि यह authorization हो गई है कि नहीं हुई तो यहाँ से setting में भी अगर Shopify पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको Shopify का जो है वो आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ यह store है मेरा test store मैंने नाम दिया दाना test store तो देखो test store जो है यहाँ पर Shopify का जो है वो CJ में connect हो चुका है और यहां पे एक्टिवेटिड भी आ रहा है अगर आपने और स्टोर इसके साथ कनेक्ट करने टिक टॉक का वू कॉमर्स का एट्सी का और अली एक्स्प्रेस का बहुत सारे हैं तो यहां पे आप दूसरे स्टोर्स भी सीजे में कनेक्ट करवा सकते हैं और अपने प्रोड़क्स यहां से लिस्ट करवा सकते हैं ठीक है अब मैंने क्या करना है दुबारा से मैं यहां पे आ रहा हूं और यहां पे आने के बाद हम करते हैं पेइमेंट्स में आते हैं अगर आपने पेइमेंट्स का सेटप करना है तो यहां से पेइमेंट्स में पेपाल को भी एक्टिवेट कर सकते हैं और अदर प्रोवाइडर्स भी यहां पे आप के लिए अवेलेबल है उसको भी यहां से आप पेइमेंट्स एक्टिवेट जो है और मैंने इसमें explain किया है कि किस तरह हम payments जो है वो activate कर सकते हैं ठीक है यहां पे बाकी अगर आपने store setups करने हैं तो यहां से आप कर सकते हो अच्छा जी यहां पे मैं दुबारा home पे आता हूँ और यहां home पे जो है मैं आता हूँ online store पे online store पे अगर यह आई वाला बटन है इसम इसमें आप अपना जो theme है वो भी add कर सकते हैं इसको design भी कर सकते हैं और जिस तरह आपका दिल चाहिए इसको आप design कर सकते हो ठीक है तो यहां पे यह मेरा main store है और यहां पे अगर आप देखेंगे तो यह जो आपको address मिल गए वो इस तरह का है तो अगर आप customize domain लगाना चा domains है यहां पे domains पे आके buy a new domain पे click करके जो भी आपका address अपने brand के नाम पे अपने store के नाम पे लेना चाहिए तो यहां से आप अपना custom domain भी ले सकते है ठीक है यह आपने लिया अब यहां पे products पे आते हैं और जितने भी products आप add करेंगे cj से तो यहां से आप add कर सकते हैं कुछ करके आप यहां पे इसको भी post कर सकते हैं अगर आपने cj से करवाना है तो cj पे आएंगे यहां पे और यहां पे आप product find out करके जो है वो करेंगे ठीक है अब for example मैं यहां cj पे आता हूँ अब मैं यहां main cj के website पे आगया यहां पे आपको बहुत सारे trending products मिलेंगे ठ ठीक है trending products आप कैसे find कर सकते हैं कौन से product आपको list करने चाहिए इस पे भी मैंने video बनाई है और description में भी कुछ links दे दूँगा आपको products के लिए ताके आपको idea हो जाए ठीक है अब for example यहां पे समझ ले यह shoes है और इसको मैं करना चाहरा हूँ Christmas shoes है कुछ इस तरह का अगर इस यहां पर click करूँगा यह product यहां पर आ गया है और इसको मैंने simply क्या करना है यहां पर list का button है मैं list पर click करूँगा जैसे ही मैं list पर click करूँगा यहां पर मेरा store आ जाएगा अब देखो यह मेरा store है ठीक है अल्लड़ी Shopify का store आ गया है यहां पर product अगर आपने type choose करना है choose कर सक सकते हो यह आपका home page पर आएगा और इसके इलावा जो है अगर आप इसको variant देखे इसका description देख सकते हैं इसमें edit भी कर सकते हैं यहां पर सबसे important चीज़ यह है कि आप shipping method कौन सा choose करना चाहरे तो यहां पर बहुत सारे shipping methods है और जो भी आप यहां पर add करना चाहे तो आपका प्राइसिंग में यह product आपको मिलेगा total with drop shipping price 8.82 अब आपने कितने का sale करना है वो आपकी मर्जी है अगर आप यहां पर recommended price पर click करेंगे तो automatically यहां पर आ जाएगा कि इसको आप market price पर 84 पर sale कर सकते हो 85 पर sale कर सकते हो ठीक है आप अपना start में margin कम रखे अगर आपको for example 8.82 का मिल रहे कोशिश करें आप 20 का sale करें तोड़े पैसे कमाए ताकि आपको orders आए list now पे click करेंगे जैसे ही आप list now पे click करेंगे यह आपके store पे यह product list हो जाएगा अब मैं अपने store पे आता हूँ जो मैंने आपको दिखाए यहां पे अब यहां पे product कोई नहीं है अगर इसको मै order आया order आने के बाद क्या करेंगे आप order CJ को देंगे और CJ की जीमदारी है product पहुंचाना customer को यह एक quick video मैंने बनाई किस तरह आप CJ पे account मना सकते Shopify पे $1 वाला plan कैसे ले सकते store basic setup कैसे कर सकते connect कैसे कर सकते आप CJ के साथ यह पूरा एक तरीके कार मैंने आपको बताया कि आप अ description में दे दूँगा वहाँ पे जाए उस पे click करें और टंडे दिमाग से वहाँ बेट जाए अपने गर में चाई पीके पूरा course दे के आपको एक एक चीज समझ आईगी उसके बाद आप अपना काम start करें और Shopify से पैसे कमाएं आपके पास 3 months है और इन्शाला मुझे उमीद ह इन 3 months में आप अच्छे खासे पैसे कमाएंगे मुझे उमीद है वीडियो आपको पसंद आ गई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हिट लाइक करें कॉमेंट करें और अगर आपने भी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या चैनल सब्सक्राइब करें बिल आइ